नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बहुत ही दमदार खबर आते हुए देखने को मिल रही है Rbl bank के बारे में। राकेश झुनझुनवाला साहब और आर के दमानी साहब जो है यहाँ पे स्टेक खरीदने की तैयारी में देखने को मिल रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो देखिए सीधे आते हैं खबर की तरफ। राकेश झुनझुनवाला और आर के दमानी Rbl bank में 10% की स्टेक खरीदने की तैयारी में है। आरबीआई से इन्होंने जो है अनुरोध किया है। किसी बैंक में बड़ी हिस्सेदारी खरीदने के लिए आरबीआई से परमिशन लेना इंपॉर्टेंट होता है, ये रूल है हमारे देश का। आगे खबर और देखते हैं। देश के दिग्गज इन्वेस्टर में शुमार राकेश झुनझुनवाला और डी मार्ट के फाउंडर आर के दमानी जो है रिजर्व बैंक से संपर्क में है और संपर्क करके ये लोग private lender bank RBL bank में 10% की हिस्सेदारी खरीदने के लिए अनुरोध किया है। सीएनबीसी टीवी 18 के हवाले से 26 दिसंबर 2021 को ये खबर जो है सामने आते हुए देखने को मिली है। न्यूज़ चैनल ने कहा है कि केंद्रीय बैंक से उनके अनुरोध के परीक्षण की प्रक्रिया में है। झुनझुनवाला और दमानी ने सीएनबीसी टीवी 18 की रिपोर्ट पर खबर लिखे जाने पर प्रतिक्रिया नहीं दी है। अब देखिए आरबीआई ने बैंक के बारे में क्या प्रतिक्रिया दी है। आरबीआई ने यह रेगुलेटरी फाइलिंग की। आरबीआई ने 25 दिसंबर को एक रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा है कि वह 25 साल के अनुभवी दयाल जो है इनके नए प्रमोटर बनाए गए हैं कि उनके मेंबर बोर्ड मेंबर के रूप में नियुक्ति का स्वागत करता है। इन घोषणाओं के साथ ही Rbl bank ने निवेशकों की चिंता को शांत करने के लिए कहा कि उनका बिजनेस जो है फाइनेंशियल में लगातार सुधार होते हुए देखने को मिल रहा है। उसके अलावा बैंक में बैंक के मैनेजमेंट ने जो कहा है कि बैंक के जो फाइनेंशियल्स है वो काफ़ी मजबूत होते हुए देखने को मिल रहा है। बैंक ने कहा कि सोलह पॉइंट तीन फीसदी कैपिटल एडिक्वेसी अच्छी लिक्विडिटी के साथ बैंक के फाइनेंशियल मजबूत बने हुए हैं। तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक उसका लिक्विडिटी कवरेज रेशो एक सौ पचपन फीसदी, नेट एन पी दो पॉइंट चौदह फीसदी पर स्थिर है। क्रेडिट डिपॉजिट रेशो जो है चौहत्तर पॉइंट एक पर फीसदी पर बना हुआ है। इसके अलावा अगर कंपनी के फाइनेंशियल में आपको दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं कंपनी की मार्केट कैप जो है दस हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़ के आपके सामने है, जो कि ठीक ठाक देखने को मिल रही है। और बुक वैल्यू काफ़ी अच्छी है, जो कि दो पॉइंट दो सौ ग्यारह की देखने को मिल रही है। दो सौ ग्यारह रुपये प्रति शेयर की बुक्स में कंपनी की वैल्यू बनती है, जो कि एसेट और सारा मिला के है। पीबी का रेशो जो है एक से भी नीचे है, यानी बुक वैल्यू से भी नीचे स्टॉक ट्रेड करा है, जो कि पीबी का रेशो पॉइंट बयासी का आप देख रहे हैं। सेक्टर का पी उनतीस का है, जो कि बैंकिंग सर्विसेज में काम करने वाली काम करने वाली कंपनी बैंकिंग स्टॉक्स का पी जो है उनतीस का है। इस स्टॉक की फेस की वैल्यू दस की है। देखिए पिछले पाँच क्वार्टर्स का मैं अगर आपको रेवेन्यू दिखाऊं, सितंबर 20 से लेकर सितंबर 21 में देखेंगे तो कंपनी के रेवेन्यू लगातार कुछ मेंटेन सा करते हुए देखने को मिल रहा है, ना ज़्यादा गिर पा रहा है ना ज़्यादा उठ पा रहा है। आप देख सकते हैं इक्कीस सौ तिरसठ के करोड़ के सामने पिछले साल से लेकर इस साल में दो हज़ार चौंतीस करोड़ का और पिछले क्वार्टर से इक्कीस सौ तीन करोड़ के सामने दो हज़ार चौंतीस करोड़ का, यानी ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पर गिरावट है। लेकिन ओवरऑल देखेंगे 2000 करोड़ से ऊपर का कंपनी ने रेवेन्यू लगातार पिछले पाँच क्वार्टर्स और पिछले और भी देखेंगे तो लगातार मेंटेन किया है। लेकिन वहीं अगर आप नज़र डालेंगे कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, देखिए स्थिति उस ज़्यादा अच्छी देखने को नहीं मिल रही है। दो हज़ार इक्कीस सौ करोड़ के आसपास का कंपनी का रेवेन्यू करने के बाद भी कंपनी का मुनाफा उतना ज़्यादा अच्छा नहीं। एक सौ बावन करोड़ का दो हज़ार बीस में किया था सितंबर दो हज़ार बीस में, जो कि मात्र नौ करोड़ का इस बार करते हुए देखने को मिला। और कंपनी का क्वार्टर जून के क्वार्टर यानी क्यू वन में जो है घाटा बहुत बड़ा था, जो कि चार सौ चौंसठ करोड़ का लॉस पोस्ट किया था। उसके सामने फिर भी कंपनी घाटे से मुनाफे में आई है, लेकिन पैट अभी भी कंपनी का काफ़ी ज़्यादा डाउन ही देखने को मिल रहा है।
देखिए Rbl bank का डेली चार्ट मैंने आपके सामने ओपन किया है। डेली चार्ट की स्थिति बिल्कुल भी आपको अच्छी नहीं दिखेगी। देख सकते हैं ऊपर इस तरह से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्टेड आपको देखने को मिला। 2019 के साल में सात सौ रुपये पर ट्रेड करने वाला स्टॉक काफ़ी लगातार गिरते हुए देखने को मिला। कोविड के फर्स्ट में अप्रैल मार्च 2020 में स्टॉक जो है सौ रुपये पहुँचते हुए देखने को मिला और वहाँ से जो है काफ़ी ऊपर की यात्रा करने के बाद फिर से स्लिप होते हुए देखने को मिला, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा डेली चार्ट पे स्टॉक ने बावन वीक का जो हाई लगाया दो सौ पचहत्तर का, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा करेक्टेड है। लेकिन आज के दिन ये जो खबर आई है राकेश झुनझुनवाला साहब की और आर के दमानी साहब की, ये स्टॉक को ज़रूर एक बार के लिए पुश कर सकती है ऊपर के स्तरों पे। और अगले टारगेट की अगर बात करें, अगर करंट जो सी एम पी स्टॉक जो चल रहा है एक सौ बहत्तर, एक सौ सत्तर की रेंज का, वो अगर स्टॉक सस्टेन कर पाता है, इजीली अगर निकाल पाता है आने वाले एक दो दिनों में या कल की डेट में, तो एक सौ सत्तासी से एक सौ नब्बे की रेंज स्टॉक दिखा सकता है, जो कि ये आप देख सकते हैं हर्डल है। एक सौ नब्बे के ऊपर टिकने के बाद दो सौ तक की यात्रा स्टॉक की आराम से स्टार्ट हो जाएगी। ये सी एम पी से स्टॉक की यात्रा आप एक सौ पिचासी से लेकर दो सौ के दो टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी सामने आएगी खबर कि क्या इनको आरबीआई अनुमति देता है, अगर दे देता है तो इस स्टॉक की तेज़ी बनना एकदम निश्चित आप समझ सकते हैं। तो कमेंट करके बताइएगा क्या आपने बाय कर रखा है, क्या आप न्यूज़ के बारे में आपका क्या व्यू है। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।